दोस्तों, 24 फरवरी 2024 दिन शनिवार को दिखेगा माघ पूर्णिमा का चांद, इन चार राशि वालों की लगेगी लॉटरी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, धन की देवी Mata Laxmi के आशीर्वाद से 24 फरवरी दिन शनिवार को माघ पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में 12 राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। जी हां दोस्तों, इन चार राशि वालों की इस दिन यानी 24 फरवरी माघ पूर्णिमा के दिन लॉटरी लगने वाली है। खुद धन की देवी Mata Laxmi अब इन चार राशि वालों के घर माघ पूर्णिमा के दिन पधार रही हैं, जिससे अब इन चार राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। और अब इन चार राशि वालों के जीवन में Mata Laxmi जी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन चार राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, वे खुशनसीब और भाग्यशाली चार राशियां कौन-कौन सी हैं जिनकी 24 फरवरी दिन शनिवार को माघ पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले इस दिन मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को इस दिन मालामाल बनने से, करोड़पति बनने से स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते। जी हां दोस्तों, ये चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी हैं जो कि इस दिन यानी माघ पूर्णिमा के दिन करोड़पति बनने वाली हैं, मालामाल बनने वाली हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन चार राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाली है। जी हां दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले Mata Laxmi जी के सच्चे भक्त और कमेंट बॉक्स में जय Mata Laxmi अवश्य लिख दें, जिससे कि Mata Laxmi जी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू पंचांग के अनुसार माघ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा तिथि को माघ पूर्णिमा कहते हैं। धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टि से माघ पूर्णिमा का विशेष महत्व है। इस तिथि पर स्नान, दान और जप को बहुत पुण्य फल बताया गया है। माघ पूर्णिमा पर माघ स्नान का विशेष महत्व बताया गया है। इस बार माघ पूर्णिमा का पवित्र दिन 24 फरवरी 2024 दिन शनिवार को है। आपको बता दें, माघ माह में चलने वाला यह स्नान पौष मास की पूर्णिमा से आरंभ होकर माघ पूर्णिमा तक होता है। तीर्थराज प्रयाग में कल्पवास करके त्रिवेणी स्नान करने का अंतिम दिन माघ पूर्णिमा ही है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार माघ स्नान करने वाले मनुष्य पर भगवान विष्णु प्रसन्न रहते हैं, Mata Laxmi जी प्रसन्न रहती हैं तथा उन्हें सुख, भाग्य, धन, संतान और मोक्ष प्रदान करते हैं। माघ नक्षत्र के नाम से माघ पूर्णिमा की उत्पत्ति होती है।
मान्यता है कि माघ माह में देवता पृथ्वी पर आते हैं और मनुष्य रूप धारण करके प्रयाग में स्नान, दान और जाप करते हैं। इसलिए कहते हैं कि इस दिन प्रयाग में गंगा स्नान करने से समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में लिखे कथनों के अनुसार यदि माघ पूर्णिमा के दिन पुष्य नक्षत्र हो तो इस तिथि का महत्व और अधिक बढ़ जाता है। आपको बता दें, माघ पूर्णिमा पर स्नान, दान, हवन, व्रत और जप किए जाते हैं। इस दिन भगवान विष्णु जी Mata Laxmi का विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। पितरों का श्राद्ध और गरीब व्यक्तियों को दान धर्म के कर्म किए जाते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा करें, Mata Laxmi जी की विधि विधान से पूजा अर्चना करें। आपको बता दें, माघ पूर्णिमा पर Mata Laxmi जी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहती है, समस्त मनोकामना को पूर्ण कर देंगी, ये समझ लें। आपको बता दें, इस दिन गरीब व्यक्ति और ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा अपनी यथाशक्ति सामर्थ्य के अनुसार जरूर देना चाहिए। अन्न, धन, वस्त्र जो भी बने, दान धर्म के कर्म जरूर करें। इस दिन आप आपको बता दें, दान में तिल और काले तिल विशेष रूप से दान देने चाहिए। आपको बता दें, माघ माह में काले तिल से हवन करने और काले तिल से पितरों का तर्पण करने से विशेष शुभ फल की प्राप्ति होती है। समस्त मनोकामनाएं आपकी पूर्ण होती है। तो दोस्तों, इस दिन विधि विधान से भगवान विष्णु जी Mata Laxmi का पूजन करें, अन्य धन वस्त्र गरीब जरूरतमंदों को दान करें, आपको शुभ फलों की प्राप्ति होंगी। समस्त मनोकामना आपकी पूर्ण हो जाएंगी और जीवन में आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं उन चार खुश और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि 24 फरवरी दिन शनिवार को माघ पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में अब चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। चार राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को मालामाल बनने से, करोड़पति बनने से, धनवान बनने से माघ पूर्णिमा के दिन। तो चलिए शुरू करते हुए चार खुश खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी हैं जिन पर Mata Laxmi अपनी विशेष कृपा बरसाने वाली है माघ पूर्णिमा के दिन। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, Mata Laxmi को धन की देवी कहा जाता है। हिंदू धर्म के शास्त्र और पुराणों में वर्णित है कि यदि किसी पर धन की देवी Mata Laxmi की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित हैं कि Mata Laxmi का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी Mata Laxmi एक जगह टिक कर नहीं रह पाती। यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन संबंधी उतार चढ़ाव हमेशा आते ही रहते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं, जिससे मां खुश होकर व्यक्ति को मालामाल बनाती हैं।
जी हां दोस्तों, आज के समय में इंसान को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है। इसके अतिरिक्त मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं, इसलिए मनुष्य हमेशा से ही भविष्य को लेकर काफी उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार अब विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसमें Mata Laxmi जी अब बारह राशियों में से इन चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई हैं और इन चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसा कि हमने बताया है कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियां लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। इसी क्रम में इस बार के महासंयोग से Mata Laxmi इन चार राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई हैं। यूं कहें कि इन चार राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। जी हां दोस्तों, ऐसा संयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है, जिसमें Mata Laxmi स्वयं चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। जी हां दोस्तों, अब इन चार राशि वालों के जीवन में Mata Laxmi के आशीर्वाद से अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। जी हां दोस्तों, जिन चार राशियों पर महालक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है, उन चार और खुशनसीब भाग्यशाली राशियों में से पहली राशि है मेष राशि। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि आपकी कुंडली में जबरदस्त महालक्ष्मी योग बन रहा है। यह संयोग कभी-कभी ही बनता है। जी हां दोस्तों, जिसके कारण आपके लिए Mata Laxmi के आशीर्वाद से समय अब बहुत ही उत्तम रहने वाला है। जी हां दोस्तों, आप जल्द ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा को ही बदल कर रख देगा। जी हां दोस्तों, अब आपके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहेगी। आपकी किस्मत में अब महालक्ष्मी के आशीर्वाद से ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों, आप व्यापार में देखेंगे कि आपको व्यापार में लाभ मिलने वाला है। जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं या नौकरी की तलाश में हैं, उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी, उन्हें मनचाही नौकरी मिलेगी। और साथ ही साथ नौकरी जो लोग करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन, वेतन वृद्धि के भी योग हैं। मेष राशि वालों, Mata Laxmi के आशीर्वाद से अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनको Mata Laxmi के आशीर्वाद से संतान प्राप्ति का भी सुख आपको मिलने वाला है। कहना गलत नहीं होगा, Mata Laxmi के आशीर्वाद से मेष राशि वालों अब आपके जीवन में खुशियां खुशियां आने वाली हैं। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। Mata Laxmi स्वयं आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा।
जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है तुला राशि। जी हां दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें कि Mata Laxmi की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपको बहुत ज्यादा आर्थिक लाभ होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मेहनत का परिणाम अब आपके सामने आएगा। व्यवसाय में आपकी योग्यता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे। तुला राशि वालों, अब आप देखेंगे कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। जी हां दोस्तों, Mata Laxmi आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन आने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। जी हां दोस्तों, आपका व्यापार दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लक्ष्मी योग के कारण जबरदस्त कमाई के अब आपको अवसर मिलने वाले हैं। जी हां दोस्तों, अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ तुला राशि वालों अब आपको प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना इनकी अवश्य ही सफल होगी। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उनको संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, अब Mata Laxmi के आशीर्वाद से आपको हर जगह से लाभ लाभ मिलेगा। नौकरी करने वालों को नौकरी में पदोन्नति और वेतन वृद्धि के योग हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मनचाही नौकरी प्राप्त होने वाली है। कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, Mata Laxmi के आशीर्वाद से आपकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होंगी और समय आपके लिए पूर्णतः अब पक्ष में रहेगा। जी हां दोस्तों, ये थी वो चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जो कि Mata Laxmi के आशीर्वाद से अब धन से मालामाल होने वाली है। यूं कहे कि इन चार राशि वालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को Mata Laxmi के आशीर्वाद से इनके जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलता।